Hi everyone, this is Anam, welcome to PhD Jobs and Admission. So आज के इस वीडियो में हम delhi university के पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए Research Methodology के कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो जनरली आपको पूछे ही जाते हैं। सो, मैं ये बता रही हूँ आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होने वाला है आज का हमारा, जिसमें आपको जो मैंने यहाँ पर एमसीक्यू सॉल्व करवाया है, जनरली आपको पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन में हंड्रेड परसेंट ऐसे ही टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इन क्वेश्चंस में से एक क्वेश्चन जनरली आपको एग्जामिनेशन में पूछा ही जाएगा। अच्छे तरीके से आपको ये वीडियो देखना है, सारे एमसीक्यूज को सॉल्व कर लेना है। अगर आपके जो भी डाउट्स है, आपके जो भी क्वेश्चंस हैं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। अब जैसे कि आपको पता है delhi university के पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन के एप्लीकेशन फॉर्म की जो लास्ट डेट थी वो जा चुकी है, जो कि थी टेंथ ऑफ जुलाई 2022। तो जल्द से जल्द अभी चांसेस है कि आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन की डेट्स आ सकती है, तो इसके लिए आपको प्रिपरेशन जल्द से जल्द स्टार्ट कर देनी है। जैसे कि आपको पता है डीयू यूनिवर्सिटी के पीएचडी एंट्रेंस एग्जामिनेशन का जो आपका पार्ट वन होता है, जो Paper 1 होता है, ये Research Methodology होता है, जो कि हर एक कैंडिडेट के लिए कॉमन होता है। तो मैं आपको बता दूं, Research Methodology पर हमने आपके लिए कोर्स लेकर आए हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, जिसमें हम आपको वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड करते हैं। आपको पूरा सिलेबस यहाँ पर हम कवर करते हैं वीडियो लेक्चर्स में, जो कि आपके थ्योरी और एमसीक्यूज दोनों वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड करते हैं। थ्योरी से पहले हम आपके कॉन्सेप्ट्स को बिल्ड करवाते हैं एंड then MCQs में हम आपको ट्रिक्स बताते हैं कि किस तरीके से आपको ट्रिक्स यूज करना है। उसी तरीके से नोट्स हम आपको प्रोवाइड करते हैं, काफी सिंपलेस्ट लैंग्वेज में नोट्स आपके इंटरव्यू के लिए भी बहुत हेल्पफुल होने वाले हैं notes. Then mock test, total ten mock test provide कर रहे हैं, तो उस तरीके से आपके 400 क्वेश्चंस हम मॉक टेस्ट में कवर करते हैं। And then finally 1500 plus MCQs revision PDF, जो कि आपका रिवीजन का काम करती है। तो मैं यहाँ पर आपको बता दूं, 100% गारंटी के साथ हम आपको ये कोर्स प्रोवाइड कर रहे हैं। आपको पास करवा करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी होगी, हम आपको पास करवाएंगे, हम आपको टाइम टू टाइम गाइड करते रहते हैं। तो आपको याद रखना है, आपको ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए जल्द से जल्द आपको प्रिपरेशंस को स्टार्ट करना है। स्टार्ट करने के लिए स्क्रीन पर जो आपको नंबर नजर आ रहा है, उस नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू हमें कॉन्टैक्ट करना है। और आप हमारे ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो, जिसके लिंक मैंने आपके साथ comment section as well as description box में भी शेयर कर रखी है। So that's it and let's begin with the video. तो एक बार ये एमसीक्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आपको अच्छे तरीके से हमारे कंटेंट जो हम आपको प्रोवाइड करते हैं, जो स्टडी मटेरियल हम आपको प्रोवाइड करते हैं, उसके बारे में एक बार मैं आपको फटाक से बता दूं कि हमारे इस कोर्स में हम आपको video lectures, mock test, notes provide करते हैं और 1500 प्लस एमसीक्यूज रिवीजन पीडीएफ। ये सारा जो कंटेंट आप देख रहे हो स्क्रीन पर, ये आपको एक ही जगह मिलेगा। कई स्टूडेंट्स क्या करते हैं, इंटरनेट से स्टडी मटेरियल रिफर करते हैं। सो इंटरनेट पे जो लैंग्वेज यूज करी जाती है, बहुत डिफिकल्ट लैंग्वेज यूज करी जाती है, जिससे कि आपको समझ नहीं आता है क्या लिखा हुआ है, किस तरीके से ये जो कंटेंट है आपको किस तरीके से रीड करना है, कितना कंटेंट आपको फॉलो करना है। क्योंकि हम हमारे कोर्स में आपको बताते हैं आपको कितना स्टडी मटेरियल यूज करना है। बहुत ज्यादा भी नहीं आपको पढ़ना है, बहुत कम भी नहीं, आपको जितना सफिशिएंट है आपके स्टडी के लिए उतना आपको पढ़ना है। सो, हमारे कोर्स में हम आपको गाइड करते रहते हैं कि किस तरीके से आपको किस टॉपिक पर ज्यादा फोकस रहना है, कहाँ से ज्यादा क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं, ये सारी चीजें हमारे कोर्स में हम आपको बताते हैं। सो, हमारा ये जो कोर्स है हम आपको गारंटी के साथ कहते हैं कि हमारे इसी कोर्स से आपको एग्जाम में 30 से 35 क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जाएंगे। तो जल्द से जल्द आपको कोर्स को परचेस करना है। परचेस करने के लिए स्क्रीन पर ये जो नंबर नजर आ रहा है इस पर व्हाट्सएप के थ्रू हमें कॉन्टैक्ट करना है। याद रखिएगा नॉर्मल कॉल्स नंबर पर नहीं लगेगा और आप हमारे इस ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। सो ऐप को एक्सेस करने के लिंक मैंने आपके साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर रखी है। So that's it and let's begin with the MCQs.
First question, a magazine conducts a survey and asks its reader to cut the questionnaire from the magazine, fill it and send it via post. It is a type of. इस क्वेश्चन में हमें एक एग्जाम्पल गिवन है, हमें फाइंड आउट करना है ये कौन सी सैम्पलिंग का एग्जाम्पल होगा। अब एग्जाम्पल में हमें ये गिवन है, एक रिसर्चर ने मैगजीन के थ्रू सर्वे कंडक्ट करवाया जिसमें जो मैगजीन रीड कर रहे हैं उस उन रीडर्स को कहा कुछ क्वेश्चन फिल करने के लिए। क्वेश्चनियर्स मतलब एक सेट्स ऑफ क्वेश्चन होते हैं और उस क्वेश्चन को फिल करने के लिए कहा एंड then fill कर कर उस क्वेश्चन को कट कर कर पोस्ट के थ्रू उनको वो सेंड करने के लिए कहा। सो, ये कौन से टाइप का सैम्पलिंग का एग्जाम्पल होगा हमें ये फाइंड आउट करना है। सो, जैसे कि यहाँ पर रिसर्चर ने क्या, क्या कहा कि मैगजीन के थ्रू रिसर्चर ने सर्वे कंडक्ट करवाया जिसके थ्रू उसमें कुछ क्वेश्चंस थे और रिसर्चर ने कहा कि रिस्पोंडेंट्स को जो रीड कर रहे हैं मैगजीन उनको रिस्पॉन्स करने के लिए कहा और कहा कि वो पोस्ट से वो क्वेश्चन उनको सेंड कर दे। तो ये रिसर्चर ने अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से करा। रिसर्चर को ये इजी मेथड लग रहा था। सो ये रिसर्चर ने अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से करा कि मुझे ये इजी लग जाएगा कि मैगजीन में जो भी क्वेश्चन हो गए वो रीडर्स उसको फिल कर कर पोस्ट से सेंड कर देंगे। सो यहाँ पर रिसर्चर ने अपनी कन्वीनियंस को आगे रखकर सैंपल सेलेक्ट कर लिया। तो ये आपका हो जाएगा कन्वीनियंस सैम्पलिंग का एग्जाम्पल। सो कन्वीनियंस सैम्पलिंग आपकी नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग टाइप का मेथड होता है जिसमें रिसर्च अपने कन्वीनियंस के हिसाब से सैंपल्स को सेलेक्ट कर लेता है। देन यहाँ पर आपको ऑप्शन ए गिवन है पर्पसिव सैम्पलिंग। पर्पसिव सैम्पलिंग क्या होता है जिसमें रिसर्च अपने पर्पस के अकॉर्डिंग पॉपुलेशन में से सैंपल्स को सेलेक्ट करते हैं। अब जैसे रिसर्चर को स्मोकर्स पर रिसर्च करनी है तो पॉपुलेशन में से जो जो लोग स्मोकिंग करते हैं उन्हीं लोग को बस रिसर्च अपनी स्टडी में अपने सैंपल में सिलेक्ट कर लेंगे। सो ये हो जाएगा आपका पर्पसिव सैम्पलिंग। ये भी आपकी नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग का मेथड होती है। बट यहाँ पर इस क्वेश्चन में रिसर्चर ने अपनी पर्पस के हिसाब से सैंपल सेलेक्ट नहीं करा बल्कि अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से। दैट्स व्हाई पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option B snowball sampling. Snowball sampling क्या होती है जिसमें रिसर्चर रिस्पोंडेंट से कहते हैं कि और दूसरे रिस्पोंडेंट्स को कलेक्ट कर कर लाओ। तो जैसे मान लो रिसर्चर को यहाँ पर स्टडी uh, करना है कि जो लोग ड्रग्स कंडक्ट ड्रग एडिक्ट है सो उनसे रिसर्चर क्या करेंगे ये, क्योंकि uh, ऐसे तो लोग बाहर नहीं आएंगे, तो रिसर्चर बस जिनको जानते हैं एक पर्सन को बोल देंगे और वो पर्सन बाकी दूसरे पर्सन को सिलेक्ट कर कर लेकर आएगा जो ड्रग एडिक्ट है, जो ड्रग्स लेते हैं। सो स्नोबॉल सैम्पलिंग क्या होता है, जिसमें रिस्पोंडेंट दूसरे रिस्पोंडेंट्स को सैंपल्स को सिलेक्ट कर कर लाते हैं। सो स्नोबॉल सैम्पलिंग में यहाँ पर रिसर्च अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से सैंपल सेलेक्ट नहीं कर रहे हैं। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C sequential sampling. Sequential sampling ये भी आपकी नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग टाइप का मेथड होती है, जिसमें रिसर्चर एक पर्टिकुलर कोई ग्रुप्स पर स्टडी करते हैं और उस ग्रुप्स पे रिसर्चर स्टडी करते हैं कुछ इंटरवल्स पर और उस ग्रुप के उस, जिस पर रिसर्च कर रहे हैं उसको एनालाइज करते हैं, अगर पॉसिबल हो तो फिर एक और ग्रुप सिलेक्ट कर उस पर स्टडी करते हैं। तो सिक्वेंशियल सैम्पलिंग में रिसर्चर ग्रुप्स पर स्टडी करते हैं। तो सिक्वेंशियल सैम्पलिंग में रिसर्च अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से सैंपल्स को सिलेक्ट नहीं करते हैं। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। तो आपको जो एग्जाम्पल गिवन है, this is the example of convenience sampling. तो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, convenience sampling. Next question, which of this is not a qualitative method और अप्रोच। इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि कौन से ऑप्शन में हमें क्वालिटेटिव रिसर्च का मेथड गिवन नहीं है। सो वन बाय वन हम ऑप्शन देखते हैं। Option A text analysis. Text क्या होता है? कोई कोई टेक्स्ट है, कोई मैटर है, आप उसको एनालाइज कर रहे हो। जैसे क्वालिटेटिव रिसर्च में हमारे पास जो भी डेटा होता है it is in the form of text और वर्ड्स। तो आप टेक्स्ट को एनालाइज कर रहे हो, उस वर्ड्स को एनालाइज कर रहे हो, तो ये आपका क्वालिटेटिव मेथड होता है। बट इस क्वेश्चन में हमें पूछ रहा है कि which is not a qualitative method. तो यहाँ पर आपका ऑप्शन है क्वालिटेटिव मेथड है, दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन है इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option B grounded theory. Grounded theory क्या होता है, जिसका एम ही होता है कि थ्योरी को डेवलप करना। ग्राउंडेड थ्योरी में क्या होता है कि रिसर्चर डेटा से थ्योरी को डेवलप करते हैं। डेटा डेटा को एनालाइज कर कर उस डेटा में आप एनालाइज करेंगे, रिसर्चर ऑब्जर्व करेंगे, एक पैटर्न फॉलो करेंगे एंड then उसके हेल्प से कोई थ्योरी को डेवलप करेंगे। सो ग्राउंडेड थ्योरी में रिसर्चर थ्योरीज को डेवलप करते हैं। सो ये आपका क्वालिटेटिव मेथड होता है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C discourse analysis. Discourse analysis मतलब डिस्कशन के थ्रू एनालाइज करना। जैसे क्वालिटेटिव रिसर्च में एक मेथड होता है फोकस ग्रुप। फोकस ग्रुप में रिसर्चर क्या करते हैं, और ग्रुप बनाते हैं चार पांच लोगों का, उसमें डिस्कशन होता है, उस पर्टिकुलर कोई एक पर्टिकुलर टॉपिक लेंगे और उस टॉपिक पर डिस्कस करेंगे एंड then कुछ इंफॉर्मेशन और कुछ उस टॉपिक को एनालाइज कर कर कुछ थियोरी डेवलप करेंगे। सो, ये भी क्वालिटेटिव मेथड होता है आपका। सो, यहाँ पर आपका ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option D social constructionism. Social constructionism ये आपके सोशियोलॉजी में आता है, ये सोशियोलॉजी की स्टडी का एक पार्ट होता है। सोशल मतलब जब भी आप सोशल कोई वर्ड देखते हो it is related with society. Social word society से रिलेटेड है। एंड कंस्ट्रक्शनिज्म का मतलब क्या होता है, जैसे आप अपनी सोच बना लेते हो, ये कोई नेचुरल वे से नहीं आती है, आप खुद ही बना लेते हो एक सोच के, कोई ये कोई पर्सन है, आप कोई पर्सन के बारे में सोच लेते हो कि वो ऐसा ही है, तो आपने कुछ स्ट्रक्चर बना लिया उसके बारे में, आपने आपके दिमाग में ये बिठा लिया कि वो पर्सन ऐसा ही होगा। जैसे मान लो क्लास है, क्लास में एक स्टूडेंट है जो बहुत ब्रिलियंट स्टूडेंट है, बहुत इंटेलिजेंट है, तो कैसे वो स्टूडेंट इंटेलिजेंट बना, सबने उसको कहा कि वो पर्सन बहुत इंटेलिजेंट है, वो स्टूडेंट बहुत इंटेलिजेंट है। मतलब आप बना लेते हो, आप, आप एक दिमाग में सोच बना लेते हो, आप एक स्ट्रक्चर बना लेते हो। सो सोशल कंस्ट्रक्शनिज्म ये आपके सोशोलॉजी में आता है। सोशल मतलब सोसाइटी से रिलेटेड एंड कंस्ट्रक्शनिज्म मतलब आप लोगों के बारे में पहले से ही सोच लेते हो कि वो ऐसा ही होगा, आप दिमाग में पहले से ही सोच लेते हो, ये कोई नेचुरल वे से नहीं आता है, ये लोगों के थ्रू आता है। तो सोशल कंस्ट्रक्शनिज्म या फिर क्वालिटेटिव रिसर्च का मेथड नहीं होता है, बल्कि ये सोशोलॉजी का पार्ट होता है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा, social constructionism. Next, any numerical value calculated from sample data is called. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि ऐसे न्यूमेरिकल वैल्यू जिसको आप सैंपल के डेटा से कैलकुलेट करते हो, सो उसे हम क्या कहते हैं। तो ऐसे न्यूमेरिकल वैल्यू जो आप सैंपल से कलेक्ट करते हो और कैलकुलेट करते हो सैंपल्स के डेटा से, उसे हम कहते हैं स्टैटिस्टिक। स्टैटिस्टिक क्या होती है? स्टैटिस्टिक में यूजुअली न्यूमेरिकल वैल्यू होती है जो सैंपल्स को डिस्क्राइब करते हैं। जैसे आपने सैंपल को सैंपल का हाइट मेजर किया, वेट मेजर किया, सो उसमें सारी न्यूमेरिकल वैल्यू आ रहे हैं, सो इसे हम कहते हैं स्टैटिस्टिक। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, स्टैटिस्टिक। एरर क्या होता है? कोई मिस्टेक, आपके डेटा में कोई मिस्टेक हो उसे हम कहते हैं एरर। सो यहाँ पर कोई मिस्टेक नहीं है, सो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। देन ऑप्शन सी बायस, यहाँ पर बायस मतलब झुकाव, यहाँ पर कोई झुकाव की बात नहीं हो रही है, सो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी इनकरेक्ट हो जाएगा। मीन मतलब एवरेज, यहाँ पर कोई एवरेज की वैल्यू नहीं हो रही है यहाँ पर, बल्कि न्यूमेरिकल वैल्यू ऐसी हो रही है जिसको आप सैंपल्स के डेटा को आप कैलकुलेट करते हो, सो वो होता है आपका स्टैटिस्टिक, ना कि मीन। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, statistic. Next, construct is a combination of. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि कंस्ट्रक्ट किस ऑप्शन का कॉम्बिनेशन होता है। तो construct is a combination of concept. आपका जो कंस्ट्रक्ट होता है ये कॉन्सेप्ट का कॉम्बिनेशन होता है। अब कंस्ट्रक्ट और कॉम्बिनेशन क्या होता है हम देखते हैं। तो कंस्ट्रक्ट क्या होता है? कंस्ट्रक्ट एक ब्रॉड टॉपिक होता है फॉर अ स्टडी, और कंस्ट्रक्ट जो होता है आपका ये आपके थ्योरेटिकल टर्म में मीनिंग बताता है, जिसको आप डायरेक्टली मेजर और ऑब्जर्व नहीं कर सकते। जैसे किसी का आईक्यू लेवल, किसी का इंटेलिजेंस लेवल, किसी के लाइफ का सेटिस्फेक्शन लेवल, क्या आप लाइफ में कितने सेटिस्फाई, अपने लाइफ से आप कितने सेटिस्फाइड हो, ओके, और किसी के कम्युनिकेशन स्किल, वो कैसे लोगों से कम्युनिकेट करता है। तो ये सारा आपका कंस्ट्रक्ट में आ जाएगा, जिसको आप डायरेक्टली मेजर नहीं कर सकते, आप इसको इनडायरेक्टली मेजर करोगे। जैसे किसी का वेट है आप उसको डायरेक्टली मेजर कर सकते हो, लेकिन किसी की कम्युनिकेशन के लिए आप उसको डायरेक्टली मेजर नहीं कर सकते हो। देन कंस्ट्रक्ट होता है जिसको आप डायरेक्टली मेजर नहीं कर सकते हो। वेर एज कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट क्या होता है, जो आइडियाज बताए, आइडियाज से रिलेटेड हो, जो किसी के कैरेक्टरिस्टिक, किसी के फीचर्स से रिलेटेड हो। अब जैसे मैंने यहाँ पर आपको कंस्ट्रक्ट का एग्जांपल दिया था, कम्युनिकेशन स्किल। कम्युनिकेशन स्किल मतलब आप लोगों से कैसे कम्युनिकेट कर रहे हो, आप कैसे बात कर रहे हो। उसी तरीके से कॉन्सेप्ट में कैरेक्टरिस्टिक आते हैं। सो कैरेक्टरिस्टिक क्या हो गया कम्युनिकेशन के, क्या आप किस तरीके से बात कर रहे हो, आपका स्पेलिंग, आपके वोकेबुलरी, आपका प्रोनाउंसिएशन, आप कैसे चॉइस ऑफ वर्ड्स यूज कर रहे हो while talking to someone. Okay, आप ग्रुप में बैठे हो किसी के साथ, ग्रुप डिस्कशन हो रहा है, तो आप किस तरीके से कम्युनिकेट कर रहे हो, आप कैसे चॉइस, आपके वर्ड्स कैसे यूज कर रहे हो, आप, आपका प्रोनाउंसिएशन कैसा है, आपकी वोकेबुलरी कैसी है। सो ये आपके फीचर्स है। तो ये आपके कॉन्सेप्ट में आ जाएगा। और आपका जो कम्युनिकेशन स्किल है, ये सारे चीजों को मिलाकर आपका कम्युनिकेशन स्किल बनता है, ये आपका कंस्ट्रक्ट में आ जाएगा। तो कंस्ट्रक्ट जो होता है it is a combination of concept. So यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। Then option A variables. Variables क्या होता है, जो हर बार वेरी करते हैं। So construct is a combination of variable, ये आंसर तो हो ही नहीं सकता। सो यहाँ पर आपको ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option B hypothesis. Hypothesis क्या होता है, हाइपोथेसिस एक टेंटेटिव स्टेटमेंट होता है जो रिसर्चर के अजम्पशंस और गेसेस पर बेस्ड होता है। तो हाइपोथेसिस ये आपका कंस्ट्रक्ट का कॉम्बिनेशन नहीं होगा। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C control factors. Control factors ये आपका एक्सपेरिमेंटल रिसर्च का पार्ट होता है जिसमें आप वेरिएबल्स को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। सो ये आपका एक्सपेरिमेंटल रिसर्च का पार्ट होगा। सो यहाँ पर ऑब्वियसली आपका यहाँ पर ऑप्शन सी इनकरेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। Construct is a combination of concept. Next, through data triangulation method a researcher can enhance his or her studies. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि डेटा ट्रायंगुलेशन मेथड के थ्रू रिसर्चर अपनी स्टडीज को कैसे इनहेंस कर सकते हैं, थ्रू पॉपुलैरिटी या फिर वैलिडिटी, एक्सेसिबिलिटी या फिर रीडेबिलिटी। हमें ये फाइंड आउट करना है। सो, आपको पहले ये पता होना चाहिए कि डेटा ट्रायंगुलेशन मेथड होता क्या है। तो डेटा ट्रायंगुलेशन मेथड वो मेथड होता है जिसमें researcher different different methods use करके देखते हैं कि उनके रिजल्ट सेम आ रहे हैं या फिर नहीं। जैसे इस डायग्राम में आपको देखना है, रिसर्चर ने पहले एक मेथड यूज करा और ये देखा कि उनका कुछ रिजल्ट आ रहा है एक्स वाई जेड। ओके, देन रिसर्चर ने दूसरा मेथड यूज करा, दूसरा मेथड यूज कर कर रिसर्चर ने देखा कि उनका यही रिजल्ट आ रहा है, सेम रिजल्ट आ रहा है। दैट मीन्स रिसर्चर ऐसे डिफरेंट डिफरेंट मेथड यूज करेंगे और देखेंगे कि उनके रिजल्ट सेम आ रहे हैं या फिर नहीं आ रहे। अगर रिजल्ट सेम आ रहे हैं दैट मीन्स उनकी जो स्टडी है वो वैलिड है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। देन ऑप्शन है पॉपुलैरिटी। तो डेटा ट्रायंगुलेशन मेथड के थ्रू रिसर्च अपनी स्टडी की पॉपुलैरिटी नहीं बताते कि उनकी स्टडी जो है कितनी पॉपुलर होने वाली है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C accessibility. Accessibility क्या होता है कि सब लोग के लिए क्या वो इंफॉर्मेशन, वो स्टडी क्या अवेलेबल है, इंफॉर्मेशन क्या अवेलेबल है, उसको कहते हैं हम एक्सेसिबिलिटी। इसलिए भी रिसर्चर डेटा ट्रायंगुलेशन मेथड का यूज नहीं करते। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option D readability. Readability मतलब इजी टू रीड, कि वो सबके लिए इजी है रीड करने के लिए, इसके थ्रू भी researcher data triangulation method use करने ही करते हैं। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। तो रिसर्चर डेटा ट्रायंगुलेशन मेथड इसलिए यूज करते हैं ताकि उनके रिजल्ट जो उनकी स्टडी जो है वो वैलिड हो जाए। सो यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B validity. Next, arrange the units of computer memory in ascending order, terabyte, kilobyte, gigabyte and megabyte. इस क्वेश्चन में हमें कंप्यूटर के मेमोरी साइजेस गिवन है, हमें उन्हें करेक्ट ऑर्डर में अरेंज करना है, मतलब असेंडिंग ऑर्डर में, छोटे से लेकर बड़े ऑर्डर में हमें अरेंज करना है। तो सबसे छोटा आपका कंप्यूटर मेमोरी साइज होता है किलोबाइट। किलोबाइट जिसे आप केबी भी कहते हो। अब मान लो आपका जो एक स्मॉल ईमेल है वो आपका टू केबी का होता है, टू किलोबाइट्स का होता है। देन किलोबाइट से थोड़ा बड़ा हो जाता है आपका मेगाबाइट। मेगाबाइट जिसमें एम पी थ्री फाइल्स हो, जिसको आप कहते हैं ऑडियो फाइल्स। अगर आपका एक मिनट का ऑडियो फाइल है मतलब वो वन एम बी का है। एम बी के बाद आता है आपका गीगाबाइट, जिसे आप जीबी कहते हो। तो एक जीबी में आपको याद रखना है, एक जीबी में आप 300 एम पी थ्री सॉन्ग्स होल्ड कर सकते हो। अगर आपके फोन में 300 सॉन्ग्स है मतलब वो आपके एक जीबी होल्ड करेंगे। एक जीबी में आपकी 300 सॉन्ग्स इजीली आ जाते हैं। देन गीगाबाइट के बाद आपका आता है टेराबाइट। टेराबाइट जिसे आप टीबी कहते हो। तो टेराबाइट में आपकी 100 डीवीडीज और क्वालिटी फिल्म्स आपका टेराबाइट होल्ड कर सकता है। और टेराबाइट जनरली आपके कंप्यूटर में हार्ड डिस्क में टेराबाइट के जो हार्ड डिस्क आपकी होती है वो टेराबाइट की होती है। तो यहाँ पर आपका जो सीक्वेंस आएगा पहले होगा आपका किलोबाइट, देन किलोबाइट के बाद आएगा megabyte, then gigabyte and last आ जाएगा आपका टेराबाइट। सो ये ऑर्डर आपको ऑप्शन सी में गिवन है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। Next, a hypothesis that suggests that changes in one variable cause changes in another is referred to. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है एक ऐसा हाइपोथेसिस, अगर आप उसमें एक वेरिएबल को चेंज कर रहे हैं देन वो क्या कॉज बता रहा है कि दूसरा वेरिएबल भी चेंज होगा। तो ये कौन सी हाइपोथेसिस की डेफिनेशन होगी? तो यहाँ पर आपको एक ही वर्ड पर फोकस करना है, दैट इज कॉज.
एक वेरिएबल दूसरे वेरिएबल को कॉज कर रहा है और वो दूसरा वेरिएबल चेंज हो रहा है, तो वो आपका हो जाएगा कॉजल हाइपोथेसिस में, जिसमें एक वेरिएबल जो है एक वेरिएबल का दूसरे वेरिएबल पर कॉज होता है, वो कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप बताता है। कॉजल हाइपोथेसिस क्या होता है? कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप बताता है बिटवीन दी वेरिएबल्स। एक वेरिएबल अगर चेंज करोगे तो दूसरा वेरिएबल उसके कॉज से दूसरा वेरिएबल भी चेंज ही होगा, तो वो हो जाएगा आपका causal hypothesis. Then relational hypothesis क्या बताता है कि वेरिएबल्स के बीच में कुछ ना कुछ रिलेशन है। ये ऐसा नहीं बताता कि अगर आप एक को चेंज करोगे तो दूसरा भी चेंज हो जाएगा, बट रिलेशन क्या बताता है कि कुछ ना कुछ चेंज है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C null hypothesis. Null hypothesis क्या बताता है कि कोई रिलेशन नहीं है बिटवीन दी वेरिएबल्स, वेरिएबल्स के बीच में कोई भी रिलेशन नहीं है। तो यहाँ पर ऑब्वियसली आपका ऑप्शन सी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option D associative hypothesis. Associative hypothesis क्या होता है? जो बताता है कि कोई दो वेरिएबल्स के बीच में कुछ रिलेशन है। जनरली कोई दो इवेंट अकर हुए हैं तो उसके बीच में कोई रिलेशन होगा, ये बताता है। जैसे कभी-कभी हम कहते हैं बारिश हो रही है तो लाइटनिंग होगी, लाइटनिंग मतलब बिजली कड़कना। अगर बारिश होती है तो बिजली आएगी, बिजली कड़केगी। तो ये क्या है, हमने ये देख लिया कि बारिश की वजह से शायद लाइटनिंग हुई है। सो एसोसिएटिव हाइपोथेसिस ये बताती है कि कोई दो वेरिएबल, दो कोई फेनोमेना, कोई दो इवेंट अकर हो रहे हैं तो उनमें कुछ ना कुछ रिलेशन है। बट इस क्वेश्चन में हमें क्या बता रहा है कि अगर आप एक वेरिएबल को चेंज करोगे तो दूसरा भी चेंज हो जाएगा, लेकिन एसोसिएटिव हाइपोथेसिस ये तो नहीं बताता है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। सो यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B causal hypothesis. Causal hypothesis ये बताता है कि अगर आप एक वेरिएबल को चेंज करते हो तो उसका कॉज ये होता है क्या सेकेंड वेरिएबल भी चेंज ही होगा। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। Next question, Suppose a finite population contains 6 items and 4 are selected at random without replacement, then number of all possible samples will be. इस क्वेश्चन में हमें ये पूछा गया है कि एक पॉपुलेशन है, टोटल पॉपुलेशन में 6 आइटम्स है, 6 में से आपने 4 को सेलेक्ट कर लिया, तो आपने पॉपुलेशन में टोटल 6 लोग थे, 6 में से 4 को सेलेक्ट कर लिया। तो कौन से मेथड से सेलेक्ट करा आपने? रैंडम विदाउट रिप्लेसमेंट, मतलब आपने उनको रिप्लेस नहीं करा, उनको फिर से अपने पॉपुलेशन में नहीं भेज दिया एक बार सेलेक्ट करने के बाद। देन उस केस में आपके कितने चांसेस है, कितने नंबर ऑफ सैंपल सेलेक्ट होने के पॉसिबिलिटी है, हमें ये फाइंड आउट करना है। तो जैसे कि आप देख रहे हो ये एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन है, तो बहुत ईजी है, आपको बस फॉर्मूला याद रखना है और वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना है। जैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको कुछ टर्म्स पता होना चाहिए। कैपिटल एन मतलब होता है पॉपुलेशन, पॉपुलेशन यहाँ पर आपकी टोटल पॉपुलेशन 6 है, तो कैपिटल एन की वैल्यू आपकी 6 हो जाएंगी। स्मॉल एन, स्मॉल एन का मतलब होता है सैंपल, सैंपल यहाँ पर आपने 4 लोगों को सेलेक्ट कर लिया पूरे पॉपुलेशन में, मतलब आपकी स्मॉल एन की वैल्यू यहाँ पर हो जाएगी 4। अब इस केस में आपका फॉर्मूला होता है कैपिटल एन सी, सी का मतलब होता है चूज स्मॉल एन, मतलब आपके टोटल छह लोग थे, छह में से आपने चूज करा चार को, तो सिक्स सी फोर ऐसा हो जाएगा। तो इसका फॉर्मूला होता है six factorial upon four factorial into six minus two factorial, sorry six minus four factorial. Okay, so ये हो जाएगा। इसके बाद सिक्स फैक्टोरियल को आप इस तरीके से लिख सकते हो, six into five into four into three into two into one, then divided by four factorial को आप ऐसे लिख सकते हो three into sorry four into three into two into one into four, six minus four हो जाएगा आपका टू फैक्टोरियल। देन यहाँ पर फोर थ्री टू वन और यहाँ पर से फोर थ्री टू वन, ये सारे टर्म कैंसिल हो जाएंगे। अब आपका क्या रह गया, six into five divided by two factorial को आप टू इंटू वन भी लिख सकते हो। अब सिक्स इंटू फाइव आपका हो जाएगा thirty divided by two, two one ज़ा टू वन ज़ा यानी टू फाइव ज़ा। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा आंसर फिफ्टीन। तो आपका जो सैंपल सेलेक्ट होने का टोटल नंबर ऑफ सैंपल आपके कितनी पॉसिबल चांसेस होंगे, फिफ्टीन चांसेस होंगे। तो यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option C fifteen. Next, for calculating rank order correlation which data type is most suitable. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है अगर आप रैंक ऑर्डर कोरिलेशन कैलकुलेट कर रहे हो तो आप कौन से स्केल ऑफ मेजरमेंट का यूज करोगे। तो आपको याद रखना है स्केल ऑफ मेजरमेंट के फोर टाइप्स होते हैं, nominal, ordinal, interval and ratio. So आपको इस नेम से याद रखना है नॉयर, ये आपका शॉर्ट फॉर्म है, इससे आप कभी भी नहीं भूलोगे। N for nominal, O for ordinal, I for interval and R for ratio. अब इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि रैंक ऑर्डर कोरिलेशन में आपकी जो क्वांटिटीज होती है, रैंक ऑर्डर कोरिलेशन में जो क्वांटिटीज होती है आप उनके रैंक के हिसाब से उनको अरेंज करते हो। अगर आप जो क्वांटिटीज है रैंक ऑर्डर कोरिलेशन में, अगर उनको क्वांटिटीज के हिसाब से आप उनको रैंक देकर उनको अरेंज कर रहे हो, तो ये कौन से केस में पॉसिबल होगा, कौन से स्केल ऑफ मेजरमेंट में पॉसिबल होगा, या तो ऑर्डिनल में, या तो इंटरवल में, या तो फिर रेशो में। ये तीन केस है। बट आपके पास क्वांटिटीज है, आपके पास कोई क्वांटिटी है, आप उस क्वांटिटी को रैंक दे रहे हो और उसके उस बेसिस पर आप उनको अरेंज कर रहे हो। सो ये सिर्फ और सिर्फ आप ऑर्डिनल में करते हो। ऑर्डिनल में हम क्या करते हैं, जो रैंक देते हैं जिसको उनके क्वांटिटीज उनके कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पर पहले कैटेगराइज करते हैं, फिर उनको रैंक देकर जो क्वांटिटीज है रैंक ऑर्डर कोरिलेशन में जो भी उनकी क्वांटिटीज होंगी आप उनकी रैंक के हिसाब से उनको अरेंज करते हो। तो ये सिर्फ और सिर्फ ऑर्डिनल स्केल ऑफ मेजरमेंट में पॉसिबल हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ordinal scale of measurement. Next, probability of drawing a random sample of size From a population of n units using SRSWOR is. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि अगर आप आपके पॉपुलेशन में से सैंपल्स को सेलेक्ट कर रहे हो, कौन सा मेथड यूज कर कर S R S W O R, then probability क्या चांस होगा, उसका फॉर्मूला क्या होगा, प्रोबेबिलिटी कितने पॉपुलेशन में से सैंपल सेलेक्ट हो सकते हैं, तो उसका हमें फॉर्मूला फाइंड आउट करना है। सो रिमेंबर, मैंने आपको जैसे कि पिछले वीडियो में भी बताया था कि आपको एग्जाम में शॉर्ट फॉर्म में भी क्वेश्चन आते हैं। जैसे यहाँ पर कुछ कुछ बच्चों को तो समझ में ही नहीं आएगा S R S W O R होता क्या है। So remember, S R S W O R होता है आपका simple, S for simple, R for random, simple random, again S for sampling, W for with and O for out, without, simple random sampling without replacement. Okay, तो इसका फुल फॉर्म होता है S R S W O R का फुल फॉर्म होता है simple random sampling without replacement. मतलब अगर आपके पॉपुलेशन में से सैंपल सेलेक्ट कर रहे हो तो आप उसको रिप्लेस नहीं करोगे, फिर से पॉपुलेशन में फिर से उस मेंबर को नहीं भेजोगे। तो आपने ये मेथड यूज कर कर पॉपुलेशन में से सैंपल को सेलेक्ट कर लिया, तो उस केस में आप कौन सा फॉर्मूला यूज करोगे, तो आप फॉर्मूला यूज करते हो वन अपॉन, यहाँ पर पॉपुलेशन के लिए आप कभी भी आपको याद रखना है पॉपुलेशन के लिए आप कैपिटल एन यूज करते हो, तो ये आप पॉपुलेशन है आपकी। देन सी फॉर चूज, कि आप पॉपुलेशन में से कितने लोगों को चूज कर रहे हो, तो यहाँ पर आप पॉपुलेशन में से आप एन मतलब एन सैंपल चूज करोगे, तो ये फॉर्मूला आप यूज करते हो। प्रोबेबिलिटी मतलब चांस, कितना चांस होंगे कि पॉपुलेशन में से सैंपल सेलेक्ट होने के, तो कभी भी प्रोबेबिलिटी आ, आता है तो वन अपॉन आ जाता है, तो one upon capital N C small N, तो ये आपका फॉर्मूला हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option C. And thank you for watching this video. Good luck with your preparations.